हेलो, मैं हूं Himanshu Nandwani और मैं आ गया हूं आपके लिए एक और वीडियो लेकर break-even point के ऊपर। आज के वीडियो में भी हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सम करेंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि आप भी मेरे साथ साथ सम करेंगे। अगर आप भी मेरे साथ साथ सम करते हैं तो आपको अच्छे से समझ में भी आएगा। प्लस ऐसा नहीं होगा कि आप वीडियो देख लेंगे और बोलेंगे कि चलो ये तो ईजी है, कर लेंगे, लेकिन जब आप खुद करने बैठेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। इसलिए ज़रूरी है कि आप मेरे साथ करें। एक बार मेरे साथ करेंगे, उसके बाद अगर आप खुद करेंगे तो आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए सम स्टार्ट करते हैं। देखते हैं पहले क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, क्या दिया हुआ है और क्या हमको फाइंड करना है। अगर आप क्वेश्चन ध्यान से पढ़ते हैं तो आपको दिया है sales at break even point. Sales at break even point का मतलब है बीईपी। बीईपी हमको दिया हुआ है, break-even point का आंसर हमको दिया हुआ है कितना, एट लैक्स। Fixed cost भी दिया हुआ है three lakh twenty thousand rupees, तीन लाख बीस हज़ार रुपये Fixed cost दिया हुआ है। और profit भी दिया हुआ है छः लाख अस्सी हज़ार रुपये। Profit कितना दिया है, सिक्स लैक्स एटी थाउजेंड। हमारे पास ये तीनों चीज़ दी हुई है, हमको फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है पीवी रेशियो, sales find करनी है। sales दिया नहीं है, sales at break even point दिया, ये जो दिया है वो break-even point दिया, हमको sales फाइंड करनी है। और तीसरा, profit when present sales are to be increase by twenty percent. Present sale अगर बीस टका से बढ़ जाती है, ट्वेंटी परसेंट से बढ़ जाती है, तो क्या होगा हमारा नया profit, वो भी हमको फाइंड करना है। तो पहले एक दो तीन चीज़ फाइंड करते हैं, बाद में ये अलग से फाइंड कर लेंगे। तो पहले हम लोग फोकस करते हैं क्या चीज़ दी हुई है उसके ऊपर, और उसके बेसिस पे हम लोग क्या क्या चीज़ फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक टेबल बना के रख दी। हमको पता है ये sales लेस variable cost तो आता है कंट्रीब्यूशन, लेस Fixed cost तो आता है profit. ये हमारी टेबल होती है जो हम लोग हर सम में करते हैं, आपको पता ही है। और अगर इस सम में अगर आप देखेंगे तो हमको profit और Fixed cost दिया हुआ है। ये दिया हुआ है हमको profit, profit दिया है छः लाख अस्सी हज़ार और Fixed cost दिया हुआ है थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो उसको मैं अप्लाई कर देता हूँ। Profit है छः लाख अस्सी हज़ार, सिक्स लैक्स एटी थाउजेंड, और Fixed cost है थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। इसका मतलब अगर मैं नीचे से ऊपर जाऊं तो मेरे को कंट्रीब्यूशन मिल जाएगा टेन लैक्स। मेरे पास कंट्रीब्यूशन भी है टेन लैक्स, बस और कुछ दिया हुआ नहीं है। और हमको दिया हुआ break-even point का आंसर, उसको मैं अप्लाई कर सकता हूं। तो मैंने क्या किया, break-even point की फॉर्मूला लगा दी। हमको पता है फॉर्मूला होती है fix cost upon PV ratio. जब मेरे को पीवी रेशियो क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है, हमारे पास break-even point है। Break-even point आपको दिया हुआ है एट लैक्स, ये रहा sales at break even point कितना दिया हुआ है एट लैक्स, तो मैंने लगा दिया eight lakhs is equal to fix cost भी है मेरे पास, Fixed cost है हमारे पास थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड और पीवी रेशियो मुझे फाइंड करना है। तो पीवी रेशियो आपको पता ही है हमेशा परसेंटेज में आता है, तो हो जाएगा three lakh twenty thousand divide by eight lakhs into hundred, क्योंकि परसेंटेज में निकालना है, तो ये आ जाएगा मेरा फोर्टी परसेंट। अब मेरा पीवी रेशियो आ चुका है। पीवी रेशियो आ चुका है कितना, फोर्टी परसेंट। हमको पता ही है पीवी रेशियो अगर फोर्टी परसेंट होगा तो वेरिएबल कॉस्ट कितना होगा, sixty percent. Very good, variable cost sixty percent हो गया, पीवी रेशियो फोर्टी परसेंट है, इसका मतलब कंट्रीब्यूशन भी क्या हो गया, फोर्टी परसेंट। अब अगर फोर्टी परसेंट टेन लैक्स है तो सिक्सटी परसेंट कितना और सेल्स कितना, तो अगर मैं निकालूंगा रिवर्स ऑर्डर में और ऊपर जाऊंगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा मेरा फिफ्टीन लैक्स। आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ओरल कैलकुलेट करना नहीं आता हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप कैलसी पे यूज़ कर सकते हैं। Ten lakhs into sixty divide by forty तो आ जाएगा फिफ्टीन लैक्स, और नीचे से और ऊपर जाऊंगा तो मेरा सेल्स आ जाएगा ट्वेंटी फाइव लैक्स। मैंने टेन लैक्स में फिफ्टीन लैक्स को प्लस कर दिया तो सेल्स आ गया मेरा ट्वेंटी फाइव लैक्स। ये मेरी पहली चीज़ फाइंड हो चुकी है जो मुझे फाइंड करना था, सेल्स। देखते हैं, सबसे पहले मुझे फाइंड करना था पीवी रेशियो, वो ऑलरेडी मेरा फाइंड हो चुका है जो आया था मेरा फोर्टी परसेंट, और सेल्स मेरा आ चुका है ट्वेंटी फाइव लैक्स। क्लियर। अब आगे बढ़ते हैं, क्या बोला है, थर्ड फाइंड करना है profit when present sales are to be increased by twenty percent. अगर मेरा प्रेजेंट सेल्स बढ़ जाता है कितने से, ट्वेंटी परसेंट से, तो मेरी प्रॉफिट कितनी होगी वो निकालते हैं। तो अभी मेरा सेल्स कितना है, ट्वेंटी फाइव लैक्स, तो अगर मैं ट्वेंटी फाइव लैक्स में ट्वेंटी परसेंट प्लस कर दूंगा तो मेरा न्यू सेल्स आ जाएगा थर्टी लैक्स। कितना आ जाएगा, थर्टी लैक्स। तो मुझे नया टेबल बनाना पड़ेगा जब मैं सेल्स को क्या लूंगा, थर्टी लैक्स लूंगा। क्लियर है। तो मैं क्या करता हूं, प्रॉफिट फाइंड करता हूं थर्टी लैक्स सेल्स के हिसाब से। तो मैं लिख दिया sales, variable cost, contribution, fix cost और प्रॉफिट जो मुझे फाइंड करना है। और ये हमको पता है ये सिक्सटी परसेंट है और ये कितना है, फोर्टी परसेंट, जो हमने ऑलरेडी फाइंड कर लिया है। सेल्स अभी मैंने अभी आपको समझाया था twenty five lakhs plus twenty percent is thirty lakhs, तो ये आ गया मेरा thirty lakhs sales. Variable cost आएगा थर्टी लैक्स का sixty percent is eighteen lakhs. Yes, very good. अगर आपने भी ओरल कैलकुलेशन सीखे हो तो अच्छी बात है, नहीं सीखे हो तो कैसे करना है मैं उसके लिए एक और वीडियो बना दूंगा। फिलहाल थर्टी लैक्स का आप कैलसी पे निकाल सकते हैं सिक्सटी परसेंट, तो आ जाएगा एटीन लैक्स, माइनस करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे ट्वेल्व लैक्स पे। फिक्स कॉस्ट तो हमारे पास सेम टू सेम है ही, कितना, थ्री लैख ट्वेंटी थाउजेंड।
Fix cost जब तक बोला ना जाए तब तक फिक्स्ड रहता है, और अगर मैं माइनस करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा eight lakh eighty thousand rupees profit. ये मेरा आंसर है। इजी, आपको समझ में आया होगा। ये हमने वन, टू और थ्री चीज़ फाइंड कर ली। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है। सॉरी, थोड़ा सा जुकाम हो गया है, ठंडी ज़्यादा है इसलिए आप समझेंगे। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में क्या फाइंड करना है। Compute the following when the present selling price is to be decreased by twenty percent. इस बार सेलिंग प्राइस चेंज हुआ है। अगर आपने पिछली बार देखा हो सेल्स चेंज हुआ था, जब सेल्स चेंज होता है तब पीवी रेशियो चेंज होता नहीं है, तो मैंने पीवी रेशियो नया नहीं निकाला था। लेकिन इस बार प्रेजेंट सेलिंग प्राइस चेंज हुआ है। जब सेलिंग प्राइस चेंज होता है तब पीवी रेशियो भी नया निकालना पड़ता है, क्योंकि हमको तीन चीज़ फाइंड करनी है। न्यू पीवी रेशियो तो फाइंड करना ही है, नया break-even point भी फाइंड करना है और सेल्स भी फाइंड करनी है। हंड्रेड परसेंट मोर प्रॉफिट, अगर मैं सौ टका ज़्यादा प्रॉफिट कमाना चाहता हूँ तो। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि इस बार सेलिंग प्राइस चेंज हुआ है और जब भी सेलिंग प्राइस चेंज होता है तो न्यू पीवी रेशियो हमको निकालना पड़ता है। तो मैं क्या करूँगा, न्यू पीवी रेशियो निकालूंगा। तो कैसे निकालेंगे वो अभी हम लोग समझते हैं, उसके बाद हम लोग आगे फाइंड करेंगे ये तीनों चीज़ कैसे फाइंड करनी है। तो सबसे पहले हम लोग न्यू पीवी रेशियो निकालने के लिए थोड़ी सी मेहनत करते हैं, क्योंकि इस बार क्या चेंज हुआ है, twenty percent selling price change हुआ, सॉरी सेलिंग प्राइस चेंज हुआ है कितना, ट्वेंटी परसेंट, वो भी डिक्रीज हुआ है, इंक्रीज नहीं हुआ, क्या हुआ है, डिक्रीज हुआ है। तो चलिए वो देख लेते हैं। सबसे पहले मैं एक बना देता हूँ टेबल, जो पिछले सम में भी बनाई थी मैंने, ओल्ड न्यू की टेबल, ओल्ड और न्यू। क्योंकि मेरे पास सेलिंग प्राइस है नहीं तो मैं अज्यूम कर लेता हूँ मेरा सेलिंग प्राइस पहले था सौ रुपये, और क्योंकि मेरा पीवी रेशियो फोर्टी परसेंट था तो वेरिएबल कॉस्ट कितना था, सिक्सटी परसेंट, तो ये सिक्सटी हो गया और कंट्रीब्यूशन था मेरा फोर्टी। तो मेरा पहले पीवी रेशियो था C upon S into hundred के हिसाब से फोर्टी अपॉन हंड्रेड इंटू हंड्रेड के हिसाब से फोर्टी परसेंट। लेकिन अभी हमने क्वेश्चन पढ़ा, इस बार हमारा सेलिंग प्राइस चेंज हुआ है कितने परसेंट से, ट्वेंटी परसेंट से डिक्रीज हुआ है। तो पहले अगर मेरा सेलिंग प्राइस सौ था तो ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज होगा, तो अभी कितना हो जाएगा, एटी। कैसे, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी परसेंट, तो आ गया एटी। लेकिन अगर सेलिंग प्राइस चेंज होता है तो वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट कभी चेंज होता नहीं है। तो पहले सिक्सटी था तो अभी भी कितना रहेगा, सिक्सटी, तो अब मेरा कंट्रीब्यूशन हो जाएगा ट्वेंटी। तो मेरा न्यू पीवी रेशियो क्या, न्यू पीवी रेशियो आएगा C upon S into hundred के हिसाब से ट्वेंटी अपॉन एटी इंटू हंड्रेड, जो आएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये मेरा न्यू पीवी रेशियो आ चुका है।
ये मेरा न्यू पीवी रेशियो आ चुका है। हमको जो फाइंड करना था न्यू पीवी रेशियो वो मैंने निकाल दिया। इजी। अब हमको आगे क्या फाइंड करना था, break-even point. अब break-even point की फॉर्मूला लगा दूंगा। Break-even point की फॉर्मूला तो आपको पता ही है क्या होती है, fix cost upon PV ratio. Fix cost में कोई चेंज आया नहीं है तो 3,20,000 था फिक्स कॉस्ट, अभी आ गया डिवाइड बाय 25% कर दिया तो ये आ जाएगा 12,80,000। ये मेरा बीपीबी रुपीज़ में नया आ चुका है। ये दो चीज़ मैंने निकाल ली है। अब क्वेश्चन एक बार ध्यान से पढ़ते हैं ताकि हमको मालूम पड़ेगा हमको तीसरी चीज़ क्या फाइंड करनी थी। तीसरी चीज़ क्या बोलिए देखते हैं। हमने न्यू पीवी रेशियो निकाल दिया, न्यू Break-even point निकाल दिया। अब हमको क्या बोला है, sales to earn 100% more profit, 100% more profit कमाना है then the profit earn in 2010। जो मैंने 2010 में कमाया था उससे 100% ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है। 2010 मतलब जो क्वेश्चन में डेटा दे रखा है वो, तब हमारा प्रॉफिट कितना था, 6,80,000। मतलब पहले मेरा प्रॉफिट 6,80,000 था, अब मेरे को 100% ज़्यादा कमाना है तो मुझे कमाना पड़ेगा 6,80,000 प्लस 100% अगर आप करेंगे तो आ जाएगा 13,60,000। कितना आ जाएगा, 13,60,000। ये मेरा डिजायर्ड प्रॉफिट हो गया। तो इसका मतलब हमारा डिजायर्ड प्रॉफिट निकल चुका है। Desired profit is equal to 13,60,000। ये मेरा डिजायर्ड प्रॉफिट है। क्लियर है? डिजायर्ड प्रॉफिट मेरे पास आ चुका है। अब मैं फॉर्मूला लगा दूंगा किसकी, sales to earn desired profit की। तो लगाते हैं formula, sales to earn desired profit, जिसकी फॉर्मूला होती है desired profit plus fix cost upon new PV ratio. अभी मैंने आपको समझाया डिजायर्ड प्रॉफिट मेरा कितना है, 13,60,000, तो मैं लगा देता हूँ 13,60,000। फिक्स कॉस्ट तो आपके पास है ही 3,20,000, ऑफकोर्स वो चेंज हुआ ही नहीं है। Divide by new PV ratio अभी हमने निकाला था 25%। इसको अगर आप सॉल्व करते हैं तो आ जाएगा 13 plus 16 80 divide by 25% 16 into 4 that is आ जाएगा 67,20,000। एक बार आप चेक कर लीजिएगा, 67,20,000 रुपीज़ आ जाएगा आपका sales to earn desired profit. मतलब अगर मेरी सेल्स 67,20,000 होगी तो मेरा प्रॉफिट कितना आ जाएगा, 13,60,000 रुपये आ जाएगा। ईजी। मुझे उम्मीद है आपको सम अच्छे से समझ में आया होगा और आपने भी मेरे साथ साथ किया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है इस सम में या कोई भी सम में तो प्लीज़ मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, तो मैं आपके डाउट को सॉल्व करने की ज़रूर कोशिश करूँगा।
कोशिश नहीं कर ही दूंगा फिक्स। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ जिनको भी ये break even point चैप्टर सीखना है, और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।